washing machine segment में सबसे ज़्यादा कोई machine sale होती है तो वो है semi-automatic washing machine और हर एक Indian middle class family की हमेशा पहली choice होती है क्योंकि दोस्तो semi-automatic washing machine, automatic machine के मुकामले पानी की खपत और बिजनी की खपत काफी कम करती है और दोस्तो इसका best party है कि यह आपको price में भी काफी सस्ती मिल जाती है इसे में दोस्तों अगर आप भी 2024 में अपने लिए एक best semi-automatic washing machine purchase करना चाहते हैं तो आप बिलकुल सही वीडियो पर आया है क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा top 5 best semi-automatic washing machine in India 2024 के बारे में वो भी खरिदे से पहले कि ज़रूरी important बाते और pros and cons के साथ में जिससे कि आपको मदद मिलेगी अपने लिए एक best buying DCL लेने में semi-automatic washing machine में आपको top में दो compartment लता है कपड़े wash करने के लिए आपको washer compartment में लेगा वहाई दोस्तों एक बार कपड़े आपके अच्छे तरीके से wash जाएंगी तो फिर उन्हें सुखाने के लिए आपको जो है वो manually washer compartment से drawer compartment में कपड़े shift करने होता है इन machines में दोस्तों काफी सारे आपको manual efforts करने होता है जैसे कि water supply आपको self करनी होती है washing program आपको select करना होता है timing आपको select करने होती है और दोस्तों एक बार आपको एक अपड़े wash जाते हैं उसके बाद जो भी west water होता है उससे निकालने के लिए भी आपको drain button के थुरू जो है वो पानी को बाहर निकालना होता है तो यहाँ पर काफी सदा manual efforts लग रहे हैं तो इसे लिए इन washing machine को semi-automatic washing machine कहा जाता है वही दोस्तों इन washing machine के pros and cons की बात करें तो pros यह है कि दोस्तों compare to automatic washing machine के मुगाबले यह washing machine बीजिले की कपत और पानी की कपत कम करती है वही दोस्तों यह price में भी आपको काफी सस्ती देखने को मल जाती है और इनमें आपको एक अच्छी washing quality का भी experience होता है वही कौन हैने की कमी के अगर में बात करूँ तो कमी है कि दोस्तों compare to automatic washing machine के मुगाबले semi-automatic washing machine में आपको features और washing program यहाँ पर कम देखने को मलेंगे वही दोस्तों इन washing machine में आपको काफी ज़्यादा manual effort भी कर रहा होता है लेकिन दोस्तों अगर आपको कोई idea ही नहीं है कि आगर आपको किस type की washing machine अपनी family के लिए purchase करना चाहिए जैसे कि semi-automatic या फिर automatic automatic लें तो कौन से लें, top load लें या फिर front load लें एक washing machine आपको अपनी family के लिए कितने kilo की purchase करना चाहिए जिसे कि 6 kg, 7 kg या फिर 8 kg washing machine के अंदर कौन कौन से इसे जरूरी important features लोडा चाहिए जिसे कि machine से आपको बहुत ही अच्छी washing quality देखने को मला है तो दोस्तों इस topic के उपर मैंने आपके लिए एक detail में वीडियो बना हुआ है जो के complete washing machine buying guide वीडियो है washing machine purchase करने से पहले आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपके सारे doubts लेर हो जाएंगे और आप अपनी family के लिए एक best washing machine purchase कर पाएंगे दोस्तों इस वीडियो के link आपको description box में मिल जाएगी दोस्तों इस वीडियो को हम आपको जो top 5 best semi-automatic washing machine मताएंगे उन पे हमने higher, godrich, whirlpool, samsung और lg की semi-automatic washing machines को consider किया है और दोस्तों इन सभी machines को हमने एसे ही consider नहीं किया है काफी ज़्यादा हमने इनके उपर research किया है और दोस्तों Godrich की machine को अगर हम छोड़ दें तो सभी washing machines के detail demo videos भी आपको हमारे चैनल पर देखने को मैं जाएंगे और उन videos को देखकर आप अपना knowledge बढ़ा सकता है और अगर आप हमारी affiliate link से अगर purchase करते हैं तो दोस्तों आपके product की price तो वही रहेगी लेकिन आप indirectly हमारे चैनल की काफी financially help कर देंगे अगर आप हमें support करना चाहते हैं तो हमारे दोरा देगई affiliate link से ही purchase करें दोस्तों सभी brand के semi-automatic washing machine का working process mechanism एक समान ही होता है तो एसे में दोस्तों आपको काफी सारे features इन सभी machines में एक जिसे ही देखने को मलेंगे ये सभी machines दोस्तों auto restart feature के साथ आती है और ये feature दोस्तों कुछ इस तरीके से गाम करता है कि सबोज अगर आप washing machine में कपड़े wash कर रहा है और मान के चलें कि दोस्तों बीच पे अचाना कि यहने की electricity यहने की light चली गई तो दोस्तों जब कभी भी electricity यह light दोबारा आएगी तो machine आपके कपड़े वहीं से wash करना start करेगी जहाँ पर उसने electricity जाने पस stop किये थै वही दोस्तों इन सबी washing machine में आपको lent filter जिसे कि हम magic filter करते हैं वो भी देखने को मलेगा और दोस्तों lent filter और magic filter को आपको एक से डिड़ अपते में एक बार बाहर निकाल कर साफ करके दोबारा लगाना है इससा आपको करने की ज़रूत इसलिए है कि दोस्तों जब कभी भी मशीन में लगातार कपड़े wash करते रहते हैं तो जो भी कपड़ों के रूवे होते हैं या जो भी mail होता है वो lent filter के उपर जाकर जमा हो जाता है तो इसे में आपको lent filter को time to time साफ करके दोबारा लगाना होता है दोस्तों इन सभी washing machine में आपको buzzer का feature भी मिलेगा यनि कि दोस्तों जब कभी भी machine आपके कपड़ों को wash कर देगी तो उसके बाद buzzer के तुरू आपको ये indicate करेगी कि आपके कपड़े wash हो चुके हैं इसके रहाब दोस्तों इस सभी washing machine आपको rust proof plastic body के साथ देखने को मिलेगी और दोस्तों plastic में वेसे भी आप सभी को बताए कि जंग लगने का खत्रा ना के बराबर होता है साथ इसाथ दोस्तों आपको इन सभी washing machine के अंदर rate of feature भी मिल जाएगा जिसमें दोस्तों इस सभी brand ये claim करते हैं कि machine के अंदर चुओंए enter नहीं कर सकते क्योंकि दोस्तों इन सभी brand ने machine के bottom में एक plastic की मूटी जाली लगा दिया है जिसके करान दोस्तों ये claim कर रहा है कि machine के अंदर चुओंए enter नहीं कर पाएंगे लेकिन दोस्तों आजकल चुओं की साइज बहुत जादा बड़ी हो गई है और प्लास्तिक को डेमेज करना या फिर कुदरना चुओं के लिए काफी आसान है तो इसे में दोस्तों आपको क्या उपाय करना चाहिए आपको ये उपाय करना चाहिए कि दोस्तों मार्केट में मच्छर वाली लोही की जानी अवेलेबल है वो आपको टेक्निशन से रिक्वस्ट करके इंस्टॉल करा दाना है मशिन के बॉटम में जिससे कि मशिन के अंदर चुओं एंटर ना कर पाएं और आपकी मशिन जो है वो बिल्कुल भी चुओं से सेफ रहे टाउफ फाइब बैस्ट सेमि आटोमेटिक वाशिंग मशिन एनि ने टो थाउसन 24 में नमबर फाइब पर है हाइर की ओर से आनी वाइली ये 8KG 5 सेमि आटोमेटिक वाशिंग मशिन जिसमें आपको 1400 RPM के इशिफ्ट पिलेगी एक वाशिंग मशिन में दोस्तों जितनी ज़्यादा स्पिन स्पिल होती है याशिए कि जितने ज़्यादा RPM के काउंट होता है वो वाशिंग मशिन आपके कपड़ों को उतना ही ज़्यादा जल्दी फास्ट ड्राय करते हैं यह नहीं कि जल्दी से सुखाती है जब भी आप कपड़े ड्रायर कमपार्टमेंट में शिफ्ट करेंगे तो दोस्तों तेजी से आपके कपड़ों को स्पीन किया जाएगा और उन्हें जल्दी से सुखाया जाएगा इस मशीन में तीन आपको बेसिक वाशिंग प्रगाम मिल जाता है वहीं दोस्तों पलसेटर के गर में बात करूँ तो इस मशीन के अंदर आपको 690 रुपए जिसके बस्ट बाइंग लिंग मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अब बात करता है इस वाशिंग मशीन के प्रॉस और को देखने को मिलेंगे कि ये मशीन आपको काफी कम बजट में देखने को मल जाती है और एक अच्छी वाशिंग को डिटी भी इस मशीन से आपको मल जाती है वही दोस्तों कौन से निकिक अगर कमी की गर में बात करूँ तो कौन ये है कि इस मशीन में जो स्विंस्ट बिट मिल रही है वह compared to other brand की मशीन के मुगाबले थोड़ी सी यहाँ पर कम देखने को मल जाती है वही दोस्तों रूरल रिडे के गर में बात करूँ तो वहाँ पर higher की जो after sale services है वो भी आपको उतनी बहतर देखनी को नहीं मल दी लेकिन अगर आप गाओं वाले लाके से भिलाउंगी नहीं करता है और शेहर भी रहता है और आपका budget कम है तो इसे में यह washing machine आपके लिए एक अच्छी choice बन जाती है इस मशीन की खास बात है कि दोस्तों इसमें जो washer और dryer compartment आपको मिल रहा है वो stainless steel material का बना हुआ यहाँ पर देखने को मल रहा है वही दोस्तों आपको tryo scrub pulsator इस machine में मिल जाता है जिसकी वज़े से आपको एक अच्छी washing quality experience होता है इस machine में दोस्तों आपको top में याफ़र toughening glass door मिलता है और दोस्तों जो door मिल रहा है वो soft closing door है याने कि automatically close होता है उसे आपको forcefully close करने की ज़रत नहीं होती इस machine में दोस्तों आपको 2 साल की और और परटक पर वारंटे मिलेगी वही पास साल की motor पर और अगर आप इस machine को अपने लिए purchase करना चाहता है तो फिलाल इसकी current pricing 17,500 रुपए जिसके best buying link मिलेगी आपको description box में अब बात करता है pros and cons की तो दोस्तों pros देने की फायदा है आपको इस machine में यह देखने को मिलेंगे कि इस machine में आपको सारे required features देखने को मल जाता है और best party है कि दोस्तों washer and dryer दोनों ही compartment आपको still still metal के बने हुए देखने को मलता है वही कौन हैने की कमी की गर में बात करूँ दोस्तों इस machine में noise level compare to other brand की washing machine के मगाबले थोड़ा सा जादा आपको देखने को मिलेगा वही दोस्तों गाहों वाले इलाकों में भी Godred की जो after sale services है वो आपको उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलते हैं अगर आप शहरी इलाके स को आप अपने लिए कर सिदर कर सकते हैं top 5 best semi-automatic washing machine in India 2024 में नमबर 3 पर है whirlpool की ओर से आने वाली यह 8.5 kg 5 star semi-automatic washing machine जिस पर आपको 1400 RPM के स्पिल्स में लेगी और आपको 3 basic washing प्रोगाम मिलेंगे इस machine में दोस्तों आपको tub के अंदर inbuilt color scrubber का feature मिल जाता है जिसकी help से आपको एक अच्छी washing को लेटिक experience होता है साथ इस साथ दोस्तों इस machine के अंदर आपको four wheels देखने को मल जाएंगे जिससे के machine को एक जगह से दुसी जगह shift करना काफी आसान हो जाता है इस machine में दोस्तों आपको दो साल की ओर और प्रोड़क पर warranty मिल रही है और तस साल की motor पर और दोस्तों वर्ल पूल ये offer आपको provide कर रहा है कि अगर आप एक जनवरी की बाद से इस machine को buy करेंगे तो आपको दो साल की additional warranty और मिलेगी इसका मतलब ये है कि दोस्तों आपको चार साल की यहाँ पर और और प्रोड़क पर warranty देखने को मिल रही है अगर आप इस machine को अपने पर्चेस करना चाहता है तो फिलाल दोस्तों उसकी current price में 12,870 रुपए जिसके best buying link मिलेगी आपको description box में अब बात करते हैं दोस्तों इस machine के pros and cons की तो दोस्तों pros ये है कि इस machine के अंदर आपको सारे required features देखने को मिल जाएंगी वही दोस्तों best party ये machine आपको 12,870 रुपए मिल जाती है वो भी 8.5 किजीगी अगर आपकी family बड़ी है और आपको daily 6 लोगों के कपड़े wash करने होता है तो इसे में ये machine आपके लिए बहुत ही अच्छी choice है वही कमी के अगर में बात करूँ तो दोस्तों compare to other brand की machine के मुखाबले जब कभी इस machine में आप का पड़े dry करेंगे येने के सुखाएंगे तब ये machine noise येने की vibration थोड़ा सा ज्यादा करेगी वही दोस्तों after sale services के अगर मे 2 पर है Samsung की 9.5 kg 5 star semi automatic washing machine जो की बड़ी family के लिए एक बहुत ही अच्छी choice है अगर आपको daily 7 साथ से लेकर 8 लोगों के कपड़े wash करना होते हैं तो दोस्तों एसे में ये machine आपके लिए बहुत ही अच्छी choice बन जाएगी और इस machine के अदर आपको 1300 RPM के spill speed मिलेगी वहीं आपको 4 washing रुगा मिल जाता है इस machine में दोस्तों आपको hexa strong pulsator मिलता है जिस बाए दोस्तों आपको 3 roller मिलेंगे और इस pulsator के बाद से दोस्तों आपको एक अच्छी washing quality मिल जाते है इस machine के अंदर दोस्तों आपको 4 wheels मिल जाता है जिससे के machine को एक जगह से दुसरी जगह shift करना काफी easy और आसान हो जाता है इस machine पर दोस्तों Samsung की ओर से आपको 2 साल की यहाँ पर overall product पर warranty मिलेगी और 5 साल की motor पर और इस machine के दोस्तों फिलाल करन बाइसे 15,990 रुपए जिसकी best discount buying link मिलेगी आपको description box में अब बात करता है इस machine के pros and cons की दोस्तों कौन इने की कमी के वल आपको यह इस machine में आपको spin speed थोड़ी से कम मिल रही है लेकिन 5 यह काफी सा रहे है यानि की 15,990 रुपए के budget में आपको 9.5 kg की washing machine मिल रही है जिसके built quality भी आपको काफी solid बन जाती है और washing quality का experience भी आपको काफी कमाल का ही रहता है और दोस्तों Samsung की जो after sales services है वो भी आपको काफी automatic washing machine in India to the Oz1 24 में नमबर 1 पर है LG की 8.5 kg 5 star semi-automatic washing machine जो की 1300 RPM की spill speed के सदा दी है और इस machine में आपको 4 washing बढ़ा मिल जाता है वही पलसेटर की अगर में बात करो तो दोस्तों इस machine में आपको ruler jeep पलसेटर मिलेगा जो की काफी strong है जितनी भी washing machine दोस्तों में आपको इस studio में बता ह है साथ ही आपको यहाँ पर तीन चोटे चोटे पलसेटर मिलता है और बीच पर आपको एक में पलसेटर मिलता है जिसकी मदद से आपको बहुत ही अच्छी washing औरेटी का experience होता है इस machine में दोस्तों आपको यहाँ पर 360 degree wheels मन जाता है जिससे की दोस्तों machine को एक जगह से दुश साल के यहाँ पर और पर वारंटे मिलती है और पास साल की मूटर पर और अगर आप इस machine को अपने लिए पार्चेस करना चाहते हैं तो फिलाल इसकी करन प्राइस है 15,990 रुपए जिसकी best discount buying link दे है मैं आपको description box में अब बात करता है इस machine के pros and cons की तो दोस्तों कौन इने की कमी आपको केवल ये देखने को मिलेगी कि compared to other brand की machine के मुकाबले इस machine में spin speed आपको यहाँ पर थोड़ी से कम देखने को मिल जाती है लेकिन काफी सारे फायदे आपको देखने को मिलेंगे इस machine में आपको ruler jet pulse letter मिल रहा है जो कि कमाल की washing quality आपको provide करेगा वहीं दोस्तों built quality आपको इस machine की काफी बढ़िया मिल जाती है और most important दोस्तों energy की जो after sell services है वो आपको pen India काफी बढ़िया देखने को मिलेगी और एक और दोस्तों एक अच्छा फायदा आपको इस machine में मिलता है कि जब भी आप इस machine में कपड़े wash करेंगे या dry करेंगे तो दोस्तों machine vibration काफी कम करेंगी जो की इस machine का plus point है तो दोस्तों यहीं रही complete details top 5 best semi-automatic washing machine in India 2024 के बारे में दोस्तों मैं उम्मेद करता हूँ कि इस video को पूरा detail में देखने के बाद अब आपने लिए टेक best semi-automatic washing machine ज़रूर पर्चस कर बाएंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्ल बिल्कुल बत बोलिएगा और अगर आपके कोई सवाल है प्लेस कमेंट कीजिए मैं आपके सवालों कर रप्लाए आपको जरूर दूँगा दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही मलता है बहुत चल देखने वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातराउं